तशहुद में सुन्नतें। नमाज पढ़ने वाले व्यक्ति के लिए तशहुद में अपने बाएं पैर के पंजे को फैलाकर तथा दाहिने पैर के पंजे को सीधा करके रखना सुन्नत है। तथा नमाज पढ़ने वाला दूसरी रकात का सजदा करने के बाद इस विधि को करेगा। इसका प्रमाण अबू हुमैद अस्सादी रदियल्लाहु अन्हु की हदीस है, जिसमें है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दो रकात में बैठते थे तो अपने बाएं पैर पर बैठते थे और अपने दाहिने पैर को सीधा रखते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 828। तथा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की हदीस में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रत्येक दो रकात में अत्तहियात पढ़ते थे और अपने बाएं पैर के पंजे को फैलाकर तथा दाहिने पैर के पंजे को सीधा करके रखते थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर चार सौ अंठानवे।